हे गाइस वेलकम बैक और सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में। आज संडे है टेंथ ऑफ जुलाई। काफ़ी सही मूड में था यार मैं आज, क्योंकि एक अच्छी चीज़ भी हुई थी कल मेरे साथ और आज वीडियो एंड स्ट्रीम दोनों आने वाली है। वीडियो तो खास और कुछ आने वाली थी जिसको मैं रिप्लेस कर रहा हूँ इस वीडियो से। इसका रीज़न ये है कि गाइस आपको पता होगा कि महीने दो महीने पहले एक अकाउंट था मेरा रेबल, जो हैक हो गया था, वो टाउन हॉल ट्वेल्व था। उसके बाद जिसने हैक किया उसने टाउन हॉल, मैंने सारा इंसिडेंट ऑलरेडी वीडियो पे कवर किया है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो एक काम करूंगा, मैं डिस्क्रिप्शन में दोनों वीडियोस मैं शेयर कर दूंगा, एक कैसे क्या हुआ और फिर मैंने कैसे रिकवर किया। अब बात ये है कि चलो जो हो गया था सो हो गया था। बंदे ने टाउन हॉल थर्टीन अपग्रेड कर दिया था और सारे जेम्स मेरे वेस्ट कर दिए थे। कुछ six to eight thousand gems थे मेरे पास एंड टाउन हॉल अपग्रेड कर दिया और जेम्स वेस्ट कर दिया। जो भी था मैंने सह लिया, अकाउंट हमने रिकवर कर लिया था। बट uh, मैंने ज़्यादा सीरियस नहीं लिया था चीज़ को कि चलो ठीक है, जिसने किया किया, हो गया, हो जो होना था हो गया। फिर हमने टाउन हॉल uh, जो थर्टीन हमारा हो गया था उसको हमने फिक्स करना शुरू किया। हमने गोल्ड पासेस परचेज किए उस पर ताकि हम जल्दी प्रोग्रेस कर सके। और पता है क्या, आज मैं सुबह उठ के क्या देखता हूँ कि वो अकाउंट वापस हैक हो चुका है। अब लिटरली मुझे काफ़ी गुस्सा आया। अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ, यहाँ अगर दिखता है तो सही है, वरना मैं आपको टैग सर्च करके दिखाता हूँ। आई थिंक यहाँ से वो चीज़ ओके जा चुकी है। ओके, मैं आपको टैग सर्च करके बताता हूँ क्योंकि टैग ऑब्वियसली मेरा अकाउंट है तो मेरे पास टैग रहता ही है। सो, जैसे आपको अगर मैं यहाँ दिखाता हूँ, और एक चीज़ मैं और एक्सप्लेन करूँगा कि ऐसा क्यों हो रहा है और काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हूँ मैं इस बार, ठीक है। ऑब्वियसली बात है कि इस बार मैं इतना मजाक में नहीं ले रहा हूँ इस चीज़ को, या फिर इतना कैजुअल नहीं ले रहा हूँ। मैं सारी चीज़ एक्सप्लेन करूँगा कि क्या हम इसके ऊपर एक्शन लेंगे या फिर जो हमने प्लान किया है। तो ये अकाउंट है और एक चीज़ मैंने नोटिस करी है कि ये सेम क्लैन है। last time भी जब ये अकाउंट मेरा हैक हुआ था तो इसी क्लैन में था। इसका मतलब मुझे जितना लग रहा है कि कोई पर्टिकुलर बंदा है जो ये काम कर रहा है। और ऑब्वियसली बात मैं आपको अभी थोड़ा देर बाद बताऊंगा कि क्या हम इस बार एक्शन लेंगे। अभी तक जो चीज़ अच्छी है कि इसने नाम चेंज नहीं किया है। Uh, वैसे आई डोंट केयर, अगर उसको नाम चेंज भी कर देगा तो मैं वापस कर लूँगा। बट सीन ये है गाइज कि जैसे अगर आपको मैं बेस विजिट कराऊँ, अभी तक इसने टाउन हॉल थर्टीन uh, जो है वही है, फोर्टीन अपग्रेड नहीं मारा है। और uh, जितना मैं देख पा रहा हूँ इस अकाउंट में, जितना मुझे याद है, ऑब्वियसली मेरे इन्फर्नोज वगैरह तो अपग्रेड पे ही चल रहे थे। इसने आरसी को अपग्रेड पे डाला यहाँ पे और आई थिंक कि दो लेवल आरसी को अपग्रेड किया। अब मेरे पास जितने भी मैजिक आइटम्स वगैरह मैंने स्टोर कर रखे थे, मैंने दो तीन रून स्टोर किए थे, मैंने एक दो बुक स्टोर किए थे और वीडियो आने वाली थी आज ही। तो ये मुझे पता है कि इसने सारे वेस्ट कर दिए होंगे, आ, मतलब यूज़ कर दिए होंगे। वेस्ट तो क्या ही बोलूँ, वेस्ट तो आप उसे नहीं कर सकते, यूज़ कर दिए होंगे उसने। आ, अब मैं आपको बताना चाहूँगा गाइस कि सीन क्या है। सीन ये है कि सबसे पहले तो मैं सुपरसेल से काफ़ी नाराज़ हूँ, क्योंकि आ, कैसे कोई इतना आसानी से अकाउंट आपका बार बार वो कर रहा है, रिकवर कर रहा है। इसने रिकवरी किया है और रिकवर करने के लिए आपको क्या चाहिए होता है? आपको Player tag चाहिए होता है, आपको अकाउंट कौन सा टाउन हॉल है ये चाहिए होता है, और कौन से क्लैन में है या फिर कौन से क्लैन में था, ये सब चाहिए होता है। आ, तो ये ये सारे जो डेटा है ये काफ़ी ईजिली अवेलेबल है। मतलब लिटरली मैं चाहूँ तो अपने कोई भी क्लैनमेट, जैसे राणा भाई हो गए हमारे, अब राणा भाई का मुझे टैग भी पता है, राणा भाई का मुझे क्लैन में है ये भी पता है, मुझे अकाउंट का नेम भी पता है, सब पता है। अगर ये सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन में डालता हूँ और आ, कोई भी ऐसा अकाउंट से मैं अगर रिक्वेस्ट करता हूँ जिससे मैं सीजन पासेस या फिर स्किन्स वगैरह परचेज करता हूँ, तो वो ईजिली रिकवर कर देते। last time भी मेरे साथ यही सीन हुआ था। last time जब मैंने रिकवर किया था ना, मैंने क्या किया, मुझे पहले ये बोला गया कि आप ऐसे कोई अकाउंट से अगर अपील कर सकते हैं जिससे आप परचेसिंग वगैरह करते हैं तो हमें ढूंढने में आसानी होती है। तो फिर मैंने किया और प्रोसेस बहुत ही स्मूथ था। जैसे मैंने ऐसे अकाउंट से रिक्वेस्ट डाली जो अकाउंट से मैं पासेस परचेज करता हूँ या फिर स्किन सीनरीज वगैरह परचेज करता हूँ, तो उन्होंने मुझे जो बैकअप कोड है वो दिया और एक नए ईमेल में मैंने अपना अकाउंट जो है वो स्विच कर लिया। अब ये तो कोई भी कर सकता है और इतने सारे प्लेयर्स हैं जो गोल्ड पास वगैरह परचेज करते हैं, तो भाई कोई इंटरनल डेटा या फिर कोई ऐसा इन्फॉर्मेशन तो आपको लेना चाहिए ना जो सबके पास अवेलेबल ना हो, जो सिर्फ आप जानते हो। तो ये काफ़ी शॉकिंग है। मतलब आप इतने बड़े, मतलब ऑब्वियसली सुपरसेल इतनी बड़ी कंपनी है, इतने सारे गेम्स चलाते हैं और ऐसे ईजीली अगर वो अकाउंट्स को वो करेंगे तो फिर आ, मुझे तो बिल्कुल सही नहीं लगा ये। और ऑब्वियसली बात है कि last time मैंने नॉर्मल जो तरीका था उससे मैंने अकाउंट रिकवर किया था, जैसे हेल्प एंड सपोर्ट में मैं गया, मैंने अपने डिटेल्स भरे और वो वो जो भी हुआ वो स्मूथ प्रोसेस था, ऐसा नहीं था बहुत डिफिकल्ट था, क्योंकि मैं अकाउंट जो है परचेसिंग काफ़ी करता हूँ इसीलिए। बट ऑब्वियसली बात है, मेरे को बहुत सारे मेल्स आते हैं जो लोग परचेसिंग नहीं करते हैं उन, उन उनको रिकवर करना काफ़ी डिफिकल्ट होता है। और मैं समझ सकता हूँ ये काफ़ी फ्रस्ट्रेटिंग चीज़ है कि आपका अकाउंट है, आपने मेहनत करी है, आपने सालों से प्रोग्रेस किया है और कोई वो और खेल रहा हो, वो कितना ज़्यादा गुस्सा आता है उस चीज़ को देखने में, और आप हेल्पलेस आपको लगता है क्योंकि आप परचेसिंग नहीं करते हो, आपको कोई रिप्लाई नहीं आता, कुछ नहीं होता। सो uh, इस बार मैं क्या कर रहा हूँ गाइज, एक तो ऑब्वियसली मैं रिकवर करने के लिए कोशिश uh, मैंने डाल दिया ऑलरेडी रिक्वेस्ट और प्रोसेसिंग में है, uh, काफ़ी जल्दी हो भी जाएगा क्योंकि मैं परचेसिंग करता हूँ, ऑब्वियसली बात है। बट इस बार मैं क्या कर रहा हूँ, ऑब्वियसली क्योंकि हम क्रिएटर्स हैं तो सुपरसेल से इस बार मैं डायरेक्टली बात करने वाला हूँ और आ, मैं मैंने ये रिक्वेस्ट डाल भी दी है सुपरसेल से, मैं बात भी कर रहा हूँ कि जो बंदा ये कर रहा है उसके जो अलग अकाउंट्स है, जिस अकाउंट से उसने ये किया है, ऑब्वियसली बात है कि अगर आप रिकवर कर रहे हो तो आप उस अकाउंट से तो रिकवर कर नहीं सकते क्योंकि वो अकाउंट आपका जा चुका है। तो जो बैकअप अकाउंट से, मतलब जो आपका प्राइमरी अकाउंट है या फिर कोई भी किसी और अकाउंट से आप जो रिक्वेस्ट कर रहे हो, मैंने सुपरसेल को बोला आप ट्रैक करें प्लीज़ और इस अकाउंट को बैन करें परमानेंटली, क्योंकि ये एक आ, आ, क्या बोलूँ मैं, स्कैमर कम हैकर कम जो भी है, इलॉजिकल इल मतलब इलीगल चीज़ें कर रहा है। तो मैंने यही बोला कि प्लीज़ उन्होंने भी मुझे कहा है कि हम स्ट्रिक्टली इस चीज़ को चेक कर रहे हैं और जो भी इसके पीछे है उसके अकाउंट्स जो हैं, जितने भी अकाउंट्स वो ट्रैक कर पाएंगे उसके, उन सारे अकाउंट्स को वो परमानेंट बैन करेंगे। तो देखते हैं क्या होता है। आ, मैं आपको आने आने वाले टाइम में जो है इसके अपडेट्स दूंगा। बट अभी एक चीज़ मुझे काफ़ी बुरी लग रही है क्योंकि एज ए क्रिएटर, अब ये चीज़ मैं एज ए क्रिएटर बोल रहा हूँ, अब देखो उस अकाउंट पे हमने कितने प्लानिंग करे, मैंने कितने चीज़ें सेव करके रखे थे, वीडियोज़ आने वाली थी, सारी चीज़ें होने वाले थे, और मेन वक्त पे अगर ऐसा हो जाए तो कितना बुरा लगता है यार। और जो ये काम कर रहे हो प्लीज़, आपको पता है कि आप बच नहीं सकते। और उसी के साथ इस बार तो मैं, जैसे last time मैंने क्या किया था, सिर्फ रिकवर करके मैंने छोड़ दिया क्योंकि ऑब्वियसली इन सब चीज़ों पर टाइम नहीं है अपने पास। बट इस बार नहीं, इस बार एक स्टेप आगे जाना पड़ेगा क्योंकि इस बार अगर मैं नहीं करूँगा तो फिर वो और नेक्स्ट टाइम भी करेगा। तो ऑब्वियसली बात है, अगर उसके जो अकाउंट से उसने रिकवर किया उस अकाउंट को अगर हम परमानेंट बैन करवा दें तो फिर नेक्स्ट टाइम वो करने से ज़रूर सोचेगा और दूसरे लोग जो ऐसे करते हैं लोगों के साथ वो भी सोचेंगे। और आप लोगों से भी मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि किसी का भी अगर अकाउंट लॉस्ट हो रहा है तो आप ऑब्वियसली जाके रिपोर्ट करो इस चीज़ को। मतलब कुछ लोग सोचते हैं कि भाई अब तो मिलेगा नहीं या फिर जो भी है, बट ठीक है अगर आपको मिला या ना मिला जो भी हुआ वो तो बात की बात है, बट उससे पहले अगर आप रिपोर्ट मारोगे ना तो रिपोर्ट मारने से एक चीज़ अच्छी है कि जितना हो सके दूसरे लोगों को आप बचा सकते हो, ठीक है। तो ये आ, मैं चीज़ सबको बताना चाहता हूँ कि जितने लोगों के अकाउंट्स जा रहे हैं प्लीज़ आप लोग ट्राई दो और जाके ज़रूर रिपोर्ट करो कि ऐसा चीज़ हुआ है उनके साथ, आ, कौन से क्लैन में है इसको मेंशन करना। ऑब्वियसली बात आप प्लेयर को तो नहीं डिटेक्ट कर सकते कि कौन किसने किया है, कौन से अकाउंट के प्लेयर ने ये किया है, बट ऑब्वियसली बात है आप क्लैन को डिटेक्ट कर सकते हो क्योंकि ऑब्वियसली वो जो जो हैकर होगा वो अपने ही क्लैन में लेके जाएगा उस अकाउंट को। ऐसा तो नहीं है कि वो कहीं भी फेंक देगा, अपने ही क्लैन में वापस लेके जाएगा, चाहे वो उसी दिन लेके जाए या फिर दो चार दिन बाद लेके जाए, एंड ऑफ द डे वो वापस वहीं लेके जाएगा। तो इस चीज़ को आप ज़रूर रिपोर्ट करें। तो गाइज ऑब्वियसली बात है मैं आपको बैक मतलब इसके बाद में आपको बताऊंगा कि क्या हो रहा है। अभी तक तो सीन ये है कि बातें हुई हैं मेरे साथ, उन्होंने बोला है कि मुझे कुछ टाइम दीजिए, हम लोग जल्द इस चीज़ को फिक्स कर रहे हैं। आ, ये तो रही कॉन्टैक्ट एंड सपोर्ट की बात, हेल्प एंड सपोर्ट की बात। और सुपरसेल से जैसे मैंने पर्सनली बात करी है कि उसके बारे में मैं ज़्यादा डीप इन्फॉर्मेशन तो आपसे शेयर नहीं कर पाऊंगा क्योंकि कुछ चीज़ें कॉन्फिडेंशियल होती हैं, बट फिर भी मोटा मोटा जितना हो सके मैं आपको डिटेल्स बताऊंगा कि कैसे आ, क्या हमने स्टेप्स लिए और आ, क्या मुझे कंफर्मेशन मिला और जो प्लेयर ये कर रहा है उसके जैसे मैंने बताया उसका जो जो अकाउंट से उसने किया है उसको हम परमानेंट बैन करवाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वो एक सबक मिले उसको और इस चीज़ को वो करने से डरे। एंड प्लीज़ सभी से रिक्वेस्ट है गाइस कि किसी का भी अकाउंट ऐसे करने की कोशिश मत करो, आप मेहनत करो अपने अकाउंट में, आप अपने अकाउंट को खेलो, प्रोग्रेस कराओ। ऐसे दूसरे अकाउंट्स को लेके ये सब करना अच्छी बात नहीं है क्योंकि जो प्लेयर इतने टाइम से मेहनत करके अपने अकाउंट को अपग्रेड करता है उसको काफ़ी बुरा लगता है। मेरे को भी काफ़ी सारे मेल्स रिसीव होते हैं, मैं हमेशा सबको यही कहता हूँ कि आप हेल्प एंड सपोर्ट में जाके अपना क्वेरी जो है वो डालें क्योंकि इस सिचुएशन में हम कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। क्योंकि मैं अगर बात करूँगा आपको मतलब आपके होके कि भाई ये एक फ्रेंड है मेरा, इसका अकाउंट ये हो गया, तो इस पर वो कुछ नहीं कर सकते। वो बोलेंगे कि भाई जिसका अकाउंट है उसी को आ, वो करना पड़ेगा, अपील करनी पड़ेगी, क्योंकि मैं उसकी जगह अपील नहीं कर सकता, यही रूल है। तो आई होप जो सिचुएशन था मैंने आपको एक्सप्लेन किया। अब देखता हूँ कि कब तक अकाउंट मेरा वापस आता है और जैसे ही वापस आता है मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा कि कैसा रहा सीन। last time भी मेरे साथ काफ़ी स्मूथ प्रोसेस रहा था, इस बार कैसा होता है वो मैं आपको बताता हूँ। एंड क्योंकि इस बार मैंने uh, पहले से ज़्यादा इस चीज़ को सीरियस लिया है और काफ़ी ज़्यादा मैं बात भी कर रहा हूँ सबसे। तो लेट्स सी, मिलता हूँ गाइस, मैं आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए यहीं रखते हैं। एंड आज स्ट्रीम आएगी, आज ऑब्वियसली बेस विजिट स्ट्रीम है, बट वीडियो कुछ और अपलोड करनी पड़ेगी मुझे। जो भी मेरे uh, मैंने सोच रखे हैं कॉन्सेप्ट्स, उनमें से कुछ मैं वीडियोस उठाता हूँ, उन पर काम करता हूँ। बट अभी के लिए इतना ही। आई होप इस वीडियो से आपने काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन गेन किया होगा और अपने अकाउंट्स को भी थोड़ा सिक्योर रखें। किसी भी फ्रेंड्स एंड um, कोई भी ऐसे बंदे के साथ शेयर मत करें जो आपको, इवन कि मैं ऐसा अकाउंट तो शेयर करने का मना ही कर रहा हूँ, इवन कि डेटा भी मत शेयर कीजिए कि uh, आपका टैग क्या है वगैरह। वैसे ये ईजिली कोई भी ले सकता है, बट फिर भी जितना हो सके बचने की कोशिश कीजिए। uh, जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे रहें एंड एज ऑलवेज जय हिंद, बाय।